दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आज के इस वीडियो में। इस वीडियो में हम बात करेंगे बीएड और डीएलएड को लेकर के जो सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर है वो 12 जनवरी 2023 को रिजर्व हो चुका था। अब लगभग 90 दिन का समय पूरा होने वाला है और ऑर्डर की अगर हम बात करें फैसला कब आएगा तो अप्रैल के फर्स्ट वीक में 10 तारीख के आसपास आपका ऑर्डर रिजर्व से पब्लिक कर दिया जाएगा। अब यहाँ पर आपको कुछ पाँच या छः ऑप्शंस होंगे, मतलब इन्हीं में से कोई एक फैसला आ सकता है, तो आपके लिए जानना ज़रूरी है। हम ये नहीं कह रहे हैं यहाँ पर कि बीएड बाहर होगा या बीटीसी बाहर होगा या क्या हुआ क्या नहीं हुआ। जज साहब के पास इन इन्हीं विकल्पों में से कोई ना कोई एक विकल्प चुनना होगा। मतलब उन्होंने जो ऑर्डर रिजर्व किया होगा, जो भी तर्क के आधार पर बीएड पक्ष के वकील और डीएलएड पक्ष के वकील को सुन करके जो भी फैसला वो लिखे होंगे, इन्हीं छह विकल्पों में से कोई एक फैसला होगा। तो क्या कुछ होगा इस पर हम डिटेल से बात करेंगे। चैनल पे अगर आप पहली बार आए हैं, महत्वपूर्ण अपडेट के लिए सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन करके रखिएगा। देखिए, आपको बता दें ये मामला कोर्ट में यानी सुप्रीम कोर्ट में कैसे पहुंचा। बता दें चले, एनसीटीई के तहत 2018 में एक नोटिस जारी की गई थी जिसमें ये कहा गया था कि बीएड को भी प्राथमिक शिक्षक भर्ती में शामिल किया जाए। इसके बाद आपकी उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती हुई जिसमें बीएड अभ्यर्थियों को भी शामिल किया गया और हजारों अभ्यर्थी पास होकर के अभी भी जॉब कर रहे हैं। बात करें अगर हम जोधपुर हाई कोर्ट के द्वारा एनसीटीई का जो 2018 का गजट था उसको उसको जोधपुर हाई कोर्ट के द्वारा रद्द कर दिया गया। उसके बाद बीएड अभ्यर्थियों के द्वारा ये मामला सुप्रीम कोर्ट में ले जाया गया, यानी सुप्रीम कोर्ट में इस पर कई सारी तारीखें लगी। उसके बाद अंतिम 12 जनवरी 2023 को ये मामला रिजर्व हो गया। काफ़ी डिस्कशन के बाद, बहस होने के बाद और लास्ट समय में जो है सबसे ज़्यादा मौका दिया गया, मतलब बीएड अभ्यर्थियों के जो वकील थे उन्होंने अपनी बात को अच्छे तरीके से रखा और इसके बाद फिर से क्रॉस क्वेश्चन किया गया डीएलएड के वकीलों के द्वारा कि उनको भी अपनी बात कहने का मौका दिया जाए, लेकिन जज साहब का ये कहना था कि अब आपको जो भी कुछ कहना है, जिस भी पक्ष को जो भी कुछ कहना है वो रिटर्न में लिख करके आप सबमिट करिएगा फाइल के साथ। तो ये सारी चीज़ें होने के बाद अब क्या-क्या फैसले हो सकते हैं। देखिए, आपको बता दें कि ये जोधपुर हाई कोर्ट के द्वारा एनसीटीई के गजट को रद्द किया गया, उसी के बाद से ये मामला सुप्रीम कोर्ट पहुंचा। तो पहली कंडीशन ये बनेगी कि यथास्थिति यानी स्टे हो जाएगा। यथास्थिति का मतलब ये है कि अभी तक बीएड वाले प्राथमिक शिक्षक भर्ती से बाहर नहीं है, ठीक है, क्योंकि अभी कोई डिसीजन तो आया नहीं है। स्टे का मतलब यही है कि बीएड वाले भी एलिजिबल होंगे और डीएलएड वाले भी एलिजिबल होंगे। पहली स्थिति ये बन रही है, यानी यथास्थिति जैसा है वैसा ही रहेगा। दूसरी स्थिति ये हो सकती है इस मामले में कि बीएड को बाहर कर दिया जाए। यानी जो भी तर्क दिए गए हैं, अगर जज साहब को लगता है कि कहीं ना कहीं ये गलत हुआ है, तो दूसरी स्थिति ये बन सकती है कि सिर्फ डीएलएड या बीटीसी अभ्यर्थी ही प्राथमिक शिक्षक भर्ती में पार्टिसिपेट कर पाएंगे। ये दूसरी स्थिति है। तीसरी स्थिति की बात करें, एक स्थिति ये बन सकती है कि जिस प्रकार से बीएड अभ्यर्थियों को सिक्स मंथ का एक ब्रिज कोर्स कराया जाता है, सेम कंडीशन डीएलएड यानी बीटीसी अभ्यर्थियों के लिए लागू की जा सकती है। सिक्स मंथ का ब्रिज कोर्स करा करके उनको भी अपर प्राइमरी या अन्य जो भी वैकेंसीज आती हैं टीजीटी पीजीटी, उनको भी इसमें शामिल किया जाए, यानी दोनों को इक्वल कर दिया जाए। ये एक तीसरा तरीका हो सकता है। चौथा तरीका ये हो सकता है, क्योंकि शिक्षा जो है समवर्ती सूची का विषय है, आपने आरटीई एक्ट को भी पढ़ा होगा, तो सुप्रीम कोर्ट अगर चाहे तो ये भी कर सकता है कि वो इस चीज़ को राज्यों पर छोड़ दे कि राज्य के जो नियम हैं कानून, यानी राज्य के जो लोग हैं इस डिपार्टमेंट से संबंधित, वो तय करें या कोई कमेटी गठित की जाए इसके लिए, वो तय करें कि राज्य के लिए बीएड या बीटीसी के मामले में प्राथमिकता किसको दी जाएगी, यानी ये पूरे तरीके से राज्यों पर छोड़ दिया जाए। हालांकि अगर राज्यों पर छोड़ा जाएगा तो फिर से एक विवाद की स्थिति बनेगी और फिर से मामला सुप्रीम कोर्ट पहुंचेगा। उसका कारण है हर राज्य में जनसंख्या के आधार पर भी राज्यों में प्राथमिक विद्यालयों की संख्या कम ज़्यादा है। सबसे ज़्यादा अगर हम बात करें तो उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा प्राथमिक विद्यालय हैं, तो यहाँ पर वैकेंसीज आती हैं अधिक मात्रा में। अन्य स्टेट में वैकेंसीज छोटे-छोटे जो राज्य हैं वहाँ पर कम मात्रा में आती हैं। तो अगर राज्यों पर छोड़ा गया तब भी विवाद की स्थिति फिर से बन जाएगी, क्योंकि अभी भी बहुत सारे राज्य ने बीएड को प्राथमिक में एलिजिबल किया है और कई राज्यों में आपने देखा होगा डीएलएड कोर्स को पूर्णतः बंद कर दिया गया है, क्योंकि नई शिक्षा नीति में बीएड कोर्स की ही बात कही गई है। तो ये एक कंडीशन बन रही है कि राज्यों पर छोड़ दिया जाए कि वो अपने स्टेट की जो भी शिक्षक भर्ती वैकेंसीज आती हैं उसमें बीएड को शामिल करते हैं या बीटीसी को या फिर दोनों को शामिल करते हैं, ये राज्य पर छोड़ा जा सकता है। इसके अलावा एक स्थिति ये बन रही है कि बीटीसी यानी डीएलएड कैंडिडेट्स को वरीयता दी जाए। वरीयता का मतलब यहाँ पर ये हुआ कि मान लिया पचास हज़ार वैकेंसीज हैं और जो क्राइटेरिया है उसको फुलफिल कर रहे हैं चालीस हज़ार लोग, ठीक है, तो दस हज़ार लोग जो बचे हैं यानी बीटीसी की सीट फुल होने के बाद ही बीएड अभ्यर्थियों को मौका मिले। लेकिन ये स्थिति भी बड़ी दुविधापूर्ण होगी क्योंकि बच्चे को कंफर्म ही नहीं होगा कि उसका सिलेक्शन होगा या नहीं होगा। वरीयता वाली चीज़ें भी यहाँ पर थोड़ा सा दिक्कत करेंगी। तो यहाँ पर एक अंतिम एक और फैसला ये बन सकता है कि सुप्रीम कोर्ट कोई क्राइटेरिया थ्रेशोल्ड फिक्स कर दे कि इतने परसेंट सीटें बीएड की रहेंगी, मतलब जो भी वैकेंसीज आती हैं और इतने परसेंट सीटें डीएलएड की रहेंगी। मान लिया पचास हज़ार वैकेंसी आई तो सुप्रीम कोर्ट कुछ ऐसा थ्रेशोल्ड फिक्स कर दे कि इतने परसेंट सीटें पहले बीटीसी की रहेंगी और फिर इतने परसेंट बीएड की रहेंगी। तो ये एक स्थिति बन सकती है। ओवरऑल यहाँ पर लगभग छः ऑप्शंस हैं, इसी में से कोई एक फैसला सुप्रीम कोर्ट के द्वारा सुनाया जाएगा और ये फैसला बहुत जल्द आपको अप्रैल के फर्स्ट वीक में देखने को मिल सकता है। इसके अलावा अगर आपको लग रहा है कि इसके अलावा और भी कोई कंडीशन बन सकती है, हम ये नहीं कह रहे हैं, प्लीज़ आप लोग ऐसा कुछ कमेंट में मत लिखिएगा जिससे किसी की भावनाओं को आहत हो, डिस्टर्ब हो, क्योंकि आपने भी अगर डीएलएड किया है या बीएड किया है तो कहीं ना कहीं आपके माँ बाप का पैसा लगा, और जब आपने डीएलएड या बीएड किया होगा तब आपको ये चीज़ें पता भी नहीं होंगी। जैसे अभी वर्तमान सिचुएशन ये है कि इस साल मान लिया 2022 में जिसने भी एडमिशन लिया बीएड में, वो तो यही सोच करके एडमिशन ले रहा है कि वो प्राथमिक और जूनियर दोनों शिक्षक भर्ती में सम्मिलित हो पाएगा, तभी बच्चे बीएड कर रहे हैं, है ना। अगर उनको पहले ही पता चल जाए, अब किसी कॉलेज में कोई बच्चा एडमिशन कराने जाएगा तो ये थोड़ी कोई कॉलेज का कोई एचओडी बताएगा कि अभी मामला सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है, है ना। वो तो जो अभी तक जो सिचुएशन है उसी के हिसाब से बच्चे एडमिशन ले रहे हैं। आप में से भी बहुत सारे लोगों ने इसी सिचुएशन के हिसाब से बीएड किया होगा, उनको ये नहीं पता होगा कि आगे चल कर के स्थितियाँ बन जाएंगी, वरना वो डीएलएड कर लेता है ना। कोर्स की फ़ीस कई कॉलेजों में सेम है, कई कॉलेजों में थोड़ा सा कम ज़्यादा हो सकती है। तो यहाँ पर अगर आपने डीएलएड किया है या बीएड किया है तो इसमें आपकी कोई गलती नहीं। ये एक समझ लीजिए अभ्यर्थियों को उलझाए रखने के लिए इतना पूरा षड्यंत्र टाइप का है और इसके लिए सरकार के पास देखा जाए तो समय भी नहीं है, ना ही आयोग गठित करने के लिए, ना ही फैसले में पैरवी करने के लिए। तो कुल मिलाकर के हमने जो ऑप्शंस बताए हैं इन्हीं में से कोई ना कोई एक रिजल्ट आएगा, फैसला सुनाया जाएगा। आपके पास अगर कोई तर्क है तो आप वो भी हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा, ताकि हम भी देखें कि आपका क्या तर्क है। ऐसे कुछ मत लिखिएगा कि बीएड बाहर होगा या बीटीसी, जो भी तर्क के साथ रीज़न क्या है वो आप लिखिएगा। इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया हो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।